बहुत सारे लोगों का कमेंट आ रहा है कि हमारे वॉलेट से जो है पैसे ऑटोमेटिकली Cut हो रहे हैं यहाँ पे, बट वो क्यों हो रहे हैं और उसका रीज़न क्या है मैं आपको बताने वाला हूँ आज की इस वीडियो में। तो आप लोग वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखिएगा ताकि सब कुछ आपको अच्छे समझ में आ जाए और फिर आप लोग ईजिली यहाँ पे और इसे अच्छे से समझ पाओ और फिर आपके क्यों पैसे Cut रहे हैं उसका रीज़न क्या है मैं आपको सब कुछ बताता हूँ। लेकिन उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग मेरे इस चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए जानते हैं यहाँ पे सब कुछ पूरे डिटेल में और मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे सब कुछ पूरे डिटेल में ताकि आप लोग ईजिली इसे समझ पाओ। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि आपको क्या करना है, यहाँ पे आना है। आने के बाद हेल्प एंड सपोर्ट का ऑप्शन मिल जाता है आप लोगों को और यहाँ पे have more question का ऑप्शन मिल जाता है जहाँ पे आप लोग इसे देख सकते हो। आपको डायरेक्ट यहाँ पे बताया जाता है कि what is TDS deduction. जो भी आपका पैसा यहाँ पे वॉलेट से Cut रहा है वो TDS deduction है, मतलब टीडीएस का जो चार्ज होता है वो Cut रहा है, जो थर्टी परसेंट टीडीएस आप लोगों का नेट विनिंग पे लगता है वो Cut रहा है। बट वो क्यों Cut रहा है, तो यहाँ पे इसलिए क्योंकि फाइनेंशियल ईयर का एंड था और फाइनेंशियल ईयर के एंड में जितने भी आपके नेट विनिंग है उसका जो पैसा नहीं कटे, जो टीडीएस नहीं कटे हैं, मतलब जब आप लोग Withdrawal करते हो तब आपके टीडीएस कटते हैं, बट यहाँ पे Withdrawal करने से पहले ही Cut जा रहे हैं क्योंकि ये जो है फाइनेंशियल ईयर का एंड है। और उसके बाद जो है फिर आपका अगला जो फर्स्ट अप्रैल से जो स्टार्ट हो रहा है उसमें फिर अब जो भी आपके नेट विनिंग होंगे उसमें से कटेगा, बाकी आपका जो पैसा उसे आप लोग Withdrawal कर सकते हो। यहाँ पे बताया जाता है कि आप लोग देख सकते हो as per amendment to the income tax act that came into effect on 1st April 2023, government taxes are applicable on your net winning. जो आपका नेट विनिंग था उस पर इसको अप्लाई कर दिया गया। Hence TDS applicable on your net winning for the financial year 2024, 2023 to 2024 यानी 1st April 23 to 31st March 24 will be automatically deducted from your Dream11 account on 31st March 2024 11:59 PM। तो इस बीच में आपको पैसा, आपका पैसा जो है नेट विनिंग जो है उसमें से आपका टीडीएस काट लिया गया है आज 31 को, मतलब ग्यारह बज के उनसठ मिनट पे। और उसके बाद बताया गया है कि how will it be calculated, कैसे कैलकुलेट होता है। तो सिंपल सा आप यही समझ लो कि जो भी आपका नेट विनिंग होता है उसमें से आपका जो है थर्टी परसेंट गवर्नमेंट टैक्स Cut जाता है जिसको टीडीएस बोलते हैं, और वही आपका जो भी फिफ्टी सेवन Cut रहा है, हंड्रेड Cut रहा है, हंड्रेड ट्वेंटी Cut रहा है, फाइव हंड्रेड Cut रहा है, जो भी आपका नेट विनिंग है आपके वैलेट में जो पैसा है, जो नेट विनिंग है जो आप Withdrawal नहीं किए हो अभी तक, तो उस नेट विनिंग का थर्टी परसेंट काट लिया जा रहा है। अब आप लोग उसे Withdrawal कर सकते हो और जब आप लोग Withdrawal करते हो तो आपका नेट विनिंग में से टीडीएस कटता ही है, तो सेम वही चीज़ आपका टीडीएस Cut गया है। अब आपका जो है वो नेट विनिंग है, आप उसे Withdrawal करोगे तो आप लोग इजीली कर पाओगे और फिर जो आप लोग खेलोगे उसका जो नेट विनिंग होगा फिर नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर जो है फर्स्ट अप्रैल 2024 से यहाँ पे थर्टी फर्स्ट मार्च 2025 तक का, तो सारे उसमें जो आपका टीडीएस है थर्टी परसेंट वो कटेंगे, ठीक है। तो ये सिंपल सा प्रोसेस है और इसमें आपको बिल्कुल टेंशन लेने वाली बात नहीं है। आप जो Withdrawal के टाइम आपका नेट विनिंग से टीडीएस कटता है वही अभी पहले ही काट लिया गया है क्योंकि ये फाइनेंशियल ईयर का एंड था और इसमें आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। तो उम्मीद करता हूँ जो भी मैंने बताया आप लोगों को अच्छे समझ में आ गया होगा। इसलिए कोई डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। तो इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।